Hello everyone, welcome back to our YouTube channel R N study success point. Hello बच्चों, एक बार फिर से आज का वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एट फर्स्ट आपको मैनी मैनी कंग्रेचुलेसन कि आपका फर्स्ट टर्म एग्जाम हो गया और अब आप लोग सेकेंड टर्म का एग्जाम की तैयारी करेंगे। I hope कि सबका एग्जाम बिल्कुल अच्छा गया होगा। तो सबसे पहले बता दें कि आपको मैथ में जो सेकेंड टर्म में क्या क्या पढ़ना है, फर्स्ट टर्म के कंपेयर में सिलेबस ज़्यादा है या कुछ कम है, किस तरह से पढ़ना है, तो ये सारे चैप्टर्स के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे और आपका क्या क्या सिलेबस है, क्या क्या चैप्टर आ रहा है, कितने नंबर्स का आ रहा है। तो सबसे पहले बता दें कि आपका फर्स्ट टर्म के कंपेयर में थोड़ा सेकेंड टर्म में जो चैप्टर है वो कम आ रहा है। ये सबसे पहले आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आपका थोड़ा जो चैप्टर है वो कम आ रहा है। हालांकि जो भी चैप्टर है थोड़ा लेंथी ज़रूर है, लेकिन जो सिलेबस है वो चैप्टर जो है वो कम आ रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें टॉपिक्स की, तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा अलजेब्रा जो है वो ट्वेल्व नंबर का है और अलजेब्रा यानी कि चैप्टर नंबर टू पोलिनोमियल्स, ठीक है, यानी कि जो हिंदी में बच्चे देख रहे हैं बहुपद, चैप्टर दूसरा जो है वो बारह नंबर का है। तो काफ़ी जो है स्कोरिंग का चैप्टर है, एक ही चैप्टर और बारह नंबर का आ रहा है। ओके, उसके बाद ज्योमेट्री यानी कि ये पंद्रह नंबर का आ रहा है। ज्योमेट्री यानी कि ज्योमेट्री की अगर जो हम बात करें तो इसके अंदर से चैप्टर एट, चैप्टर टेन और चैप्टर इलेवन, ठीक है बच्चों, ये तीन चैप्टर मिला के पंद्रह नंबर का है। Chapter eight quadrilateral, chapter ten जो है सर्कल और चैप्टर इलेवन कंस्ट्रक्शन, ठीक है, ये जो तीनों मिला के जो है स्टूडेंट्स ये फिफ्टीन नंबर का आएगा। और आपको बता दें कि इस बार जो आपका पेपर होने वाला है वो इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों रहेगा। बीस नंबर का एमसीक्यू, बीस नंबर का सब्जेक्टिव। बाकी और भी जैसे अपडेट कुछ आता है सीबीएसई की तरफ से उसके बारे में तो हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे आपको ध्यान देना कि ये तीन चैप्टर मिला के आपका पंद्रह नंबर का आ रहा है। Chapter eight quadrilateral, chapter ten जो है सर्कल और चैप्टर इलेवन जो है कंस्ट्रक्शन। उसके बाद मेंसुरेशन, मेंसुरेशन जो है स्टूडेंट्स वो नाइन नंबर का है। मेंसुरेशन की बात करो तो इसमें हमें volume, surface area, cuboid, cube, cone, ये सब के बारे में हमें पढ़ना है। जो आपका चैप्टर नंबर है, जो आपका चैप्टर नंबर थर्टीन है, ठीक है। और ये जो है कितने नंबर का आ रहा है स्टूडेंट्स, ये जो है आपका आ रहा है नाइन नंबर का। ओके, उसके बाद हम बात करें जो यूनिट फोर है स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, तो इसमें प्रोबेबिलिटी जो चैप्टर है चैप्टर नंबर फिफ्टीन, ये जो है स्टूडेंट्स आपका आ रहा है चार नंबर का। तो अगर जो आपको हम बताएं कि यहाँ पे नंबर ऑफ चैप्टर्स कितना है, chapter two, chapter eight, chapter ten, eleven, thirteen, fourteen, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः chapter. Total number of chapter जो है इस बार कितना आ रहा है, छः चैप्टर है। कितने चैप्टर है स्टूडेंट्स, छः चैप्टर है और उसमें से फोर्टी नंबर का आएगा। तो काफ़ी कम, अगर जो हम नंबर ऑफ चैप्टर्स की देखें तो काफ़ी कम है। टोटल नंबर ऑफ चैप्टर जो है वो कितना है, टोटल नंबर ऑफ चैप्टर जो है वो सिक्स है। अगर जो हम बात करें सेकंड फर्स्ट टर्म के सिलेबस में तो आपका चैप्टर वन आ रहा था, चैप्टर थ्री आ रहा था, चैप्टर फोर आया था, उसके बाद सिक्स था, सेवन था, ट्वेल्व था और फोर्टीन था। पिछले बार की अगर जो हम देखें तो नंबर ऑफ चैप्टर जो था वो सात चैप्टर था, सेवन चैप्टर था और इस बार चैप्टर सिक्स है। तो पिछले के कंपेयर में एक चैप्टर कम आ रहा है। लेकिन हम बता दें पहले कि इसमें जो चैप्टर है, जैसे कि आपका ये जो है आप क्यूबाइड, क्यूब का वॉल्यूम, सरफेस एरिया, कोन, ये सब पढ़ोगे, थोड़ा लेंथी चैप्टर है। अलजेब्रा जो है इसमें लेंथी चैप्टर है और ये पूरा बारह नंबर का आ रहा है। तो कुछ लेंथ ही ज़रूर है, लेकिन टॉपिक्स हमें ज़्यादा नहीं दिया हुआ, तो हम लोग बिल्कुल अच्छे से मेहनत करेंगे, अच्छे से समझेंगे। तो आई होप कि आपका सिलेबस जो है क्या आ रहा है, कितने नंबर का आ रहा है, वो सारा क्लियर हो गया होगा। बाकी यहाँ पे डिटेल में देखो आपको दिया गया पोलिनोमियल्स में क्या क्या पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। यहाँ पे देखो क्वाड्रिलेटरल जो चैप्टर है उसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, सर्कल में क्या क्या पढ़ना है, ये सारा डिटेल में हम एक्चुअली हम डिटेल वीडियो जो है ऑलरेडी अपलोड कर रखे थे जब फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म दोनों का वीडियो भी बनाए थे। तो आई होप कि वहाँ से भी आप लोग चीज़ों को अच्छे से समझे होंगे। अब हम बता दें कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि सर चैप्टर नाइन, तो चैप्टर नाइन जो है स्टूडेंट्स वो आ ही नहीं रहा सिलेबस में, ठीक है, डिलीटेड है, तो उससे हमें देखना भी नहीं है, ओके। क्योंकि कुछ बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट होगा सर चैप्टर नाइन क्या है, फर्स्ट टर्म में नहीं आता, सेकंड टर्म में नहीं आ रहा है क्या, या भूल गए, तो वो डिलीट हो चुका है, वो चैप्टर नाइन जो है आपका सिलेबस में नहीं आ रहा है, ठीक है। फोर्टी नंबर, बाकी टेन नंबर्स का आपका ये जो है इस तरीके से लगेगा। पीरियोडिक टेस्ट का तीन नंबर, मल्टीपल असेसमेंट का टू नंबर, पोर्टफोलियो पाइल का दो नंबर, टोटल मिला के टेन नंबर, इंटरनल असेसमेंट और कुल मिला के फोर्टी प्लस टेन कितने मार्क्स का होगा स्टूडेंट्स, फिफ्टी मार्क्स का। तो आई होप कि आपको जो सेकेंड टर्म में किस तरीके से करना है आपको समझ में आ गया होगा। बाकी आप हमारे साथ जुड़े रहे ताकि हम जैसे जैसे हर एक चैप्टर का एमसीक्यू भी अपलोड करेंगे, चैप्टर भी कराएंगे, जिस तरह से स्टूडेंट्स का क्वारी होगा, डिमांड होगा, उस तरह से हम रेगुलर वीडियो के माध्यम से आप तक हम अपडेट करते रहेंगे। So thank you for watching, see next time, thank you so much.